जी महाराज की। छोटा सा एक प्रसंग महाराज बोले, महाप्रसाद को सुनहु एक पुण्य परम प्रसंगा, सुखद जान अपने मन रंगा। एक परम प्रसंग सुनिए, अपने मन में सुखद समझिए। मिले प्रसाद जबे तब ले, आपन कौन अशुद्ध गने। ये बड़ी मर्म की बात है, एक एक मर्म की धर्म की, कि जब प्रसाद मिले, प्रसाद मिले तो कोई देख ले, प्रसाद ले, बिहार जी महाराज का प्रसाद दे रहे हैं तो ज्यादा नहीं तो थोड़ा तुरंत ले, जितना सामर्थ्य चाहे किनका ही ले, मने मत करिए, क्योंकि ये प्रसाद साक्षात हरि को स्वरूप है। ये बड़े भाग्य हैं जो कि बिहारी जी महाराज को प्रसाद मिल रहा है, थोड़ा ले ज्यादा ले। तो महाराज महाप्रसाद को जब पावे तभी ले, आपको अशुद्ध न माने। ये न सोचा भी मैं नहाऊंगा बाद में लूंगा, नहीं। देत लेत देत दो पतित आदर बिन प्रसाद। हम प्रसाद का आदर नहीं करेंगे तो देने वालों और लेने वाले दोनों ही पतित माने जाते हैं। इसलिए देना भी उन्हीं को चाहिए जो आदर करते हैं, और आदर के साथ ही प्रसाद को लेना चाहिए, स्वीकार करना चाहिए, चाहे थोड़ा ले चाहे ज्यादा ले। कभी प्रसाद को लेने में नखड़े नहीं करे, हाथ जोड़ के आदर करे। नहीं लेना है मान लीजिए, हाथ जोड़ के आदर करे, महाराज मैंने अभी पायो नहीं, अभी लियो है मैंने, थोड़ा सा किनका दे दो, जैसा भी थोड़ा सा दे दो। हाथ जोड़ के आदर सम्मान करे, अहंकार नहीं, अरे हम हम नहीं ले, ऐसा भाव नहीं। ये आदर अपमान अगर प्रसाद का करेंगे तो प्रसाद बाद में हमको नहीं मिलेगा। बोलो बिहारी जी। पूर्व प्रसंग में आपने श्रवण किया है अथवा आगे करेंगे। पार्वती जी, पार्वती जी को शंकर जी ने अनाधिकारी समझ के प्रसाद नहीं दिया पार्वती जी को। पार्वती जी बोले बोली हे भोलेनाथ मेरे को क्यों नहीं दिया, मैं आपकी अर्धांगिनी हूँ। शंकर जी बोले हे पार्वती, ये एक तो ठाकुर का प्रसाद तो था ही, ठाकुर के प्रसाद के साथ साथ एक संत की भी झूठन थी, क्योंकि मैंने ये लिया था तो नारद जी के मुख से छुड़ाया था, उनके होठों पर लगा हुआ था। तो मेरे को ये संशय था कि तू जो है श्रद्धा करेगी न करेगी, इसलिए तेरे को दे, देता मैं प्रसाद। अगर तू श्रद्धा नहीं करती तो मैं भी पतित होता और तू भी पतित होती।
इसलिए मुझे ये संशय था कि तू या प्रसाद है लेगी कि नहीं लेगी भावते, क्योंकि झूठन है एक संत की, ठाकुर की झूठन के साथ एक संत की भी झूठन है, इसलिए मैंने तो को नहीं दियो। पार्वती जी बोली मैं तुम्हारे साथ हमेशा हमेशा रहूं और मेरी श्रद्धा कोई मालूम नहीं चली तुम्हें कि मेरी श्रद्धा प्रसाद में है कि नहीं। ठीक है, मैं अब वो उपाय करूंगी जी प्रसाद सबके लिए मिले। तो अपनो अपमान मान के अथवा जीवों पर कृपा करने के लिए पार्वती जी वो भगवान शंकर के पास से चली गई, रूठ गई। बोलो बिहारी जी महाराज, मान कर गई। और मान भी कैसो करो, दूसरी जगह जाके वन में तपस्या ठान दी उन्होंने। और तपस्या भी कितनी करोड़ों वर्ष, बोलो बिहारी जी महाराज, नेका दिना नहीं, करोड़ों वर्ष समाधि लगा दी। भगवान प्रसन्न भई। पार्वती जी बताओ कहा मांग रही हो? कि हे हरि, मैं मांगू हूं चींटी ते लेके सब जीव आपके प्रसाद के अधिकारी हों, सबको मिले। भगवान बोले तथास्तु, ऐसा ही होगा। तो आज के समय में देखो धामों में धन धन वृंदावन की चींटी और महाप्रसाद को किनका लेके जाए बिल में बैठी। जहां मंदिर नहीं, देवालय नहीं, जहां हरि भक्त नहीं, वहां तो प्रसाद की बात अलग है। लेकिन देखो धामों की कृपा, यहाँ धाम में सहज भोग लगे ठाकुर जी को, बिहारी जी महाराज को भोग लगे हो तो वो संतन ने प्रसादी पाई, और संतन ने प्रसादी पाई तो प्रसाद के झूठे हाथ नल पे धो रहे हैं और वो झूठन फिर नाली में जा रही है। नाली में तो सब कीड़ा मकोड़े भी पा रहे हैं, चेंटी भी पा रही हैं। और जहाँ संत बैठ के पाए, चेंटी रेंगती रेंगती आई और प्रसाद को किनका लेके और बिल में जाके बैठ गई। तो प्रसाद चुप चुप खा रही है, धन्यो वृंदावन की चेंटी। तो बड़े ने लिखे है कि धन धन वृंदावन की चेंटी, धन धन वृंदावन के गधा प्यारे, सबको धन्य कहो। बोलो बिहारी जी, सबको धन्य कहो। तो धन धन वृंदावन की चेंटी महाप्रसाद को किनका लेके जाए बिल में बैठी। धन धन वृंदावन की मच्छर, साधु संत को भजन करामे नाम जपा में अक्षर। बोलो बिहारी जी, रात को मच्छर लग रहे हो और काट खावे तो संत तो भजन ही करेंगे कछु न कछु, जगेंगे तो भजन करेंगे।
कुछ लोग तो भंडारा बोलते हैं।
तो संत लोग प्रत्येक स्थिति में अपना लाभ ढूंढ लेते हैं। मच्छर खाने के समय में भी लाभ ढूंढ लेते हैं। चलो भैया मच्छर खाए गए नहीं, ज्यादा दो घंटा सो सके, एक घंटा ज्यादा सोते, अब चलो श्री हरिदास श्री हरिदास। तो ऐसे करके तो धन धन वृंदावन की विषय था प्रसाद का। तो वृंदावन की चैंटी भी प्रसाद की भागनी है, सभी जीव प्रसाद के भागीदार हैं, सबको प्राप्त होता है सहज स्वभाव। कुत्ता बिल्ली बंदर चेंटी मकोड़े सबको बिहारी जी महाराज का प्रसाद किसी न किसी रूप में मिल जाता है। और मनुष्यों को तो जो भाव है उनको भावकों को तो प्राप्त होता ही है, लेकिन ये देखा है वृंदावन में भी रहते हुए जिनके अंदर प्रसाद के प्रति निष्ठा नहीं है, बाहर रहो या वृंदावन में रहो, उनको तो भैया दुर्लभ है। प्रसाद में ममता प्यार नहीं है। फिर भी वृंदावन चंजू बड़े दयालु कृपालु हैं, ममता प्यार भी नहीं है किसी तरीके से, उनको भी प्राप्त होता है। लेकिन भाव निष्ठा रखनी चाहिए प्रसाद के प्रति। ऐसे न माने ये तो अन्न है, फलानो है, चावल है, ढिकानो, ये नहीं, ये भोग लग गया हमारे बिहारी बिहारी को, इष्ट को भोग लग गयो, ये इष्ट ही स्वरूप है। बोलो स्वामी जो। तो प्रसाद की महिमा बड़े ने बहुत बखान करिए, आगे और भी श्रवण करेंगे आप, एक दो दिन प्रसाद की महिमा श्रवण करेंगे। महाराज ने प्रसाद की महिमा बहुत बखान किया, क्योंकि वचन का सिद्धांत में जो अष्टवार्ताएं अंत में जो है अष्टवार्ता कहीं प्रसाद सो प्रति, सबसे पहले प्रसाद सो प्रति, प्रसाद में प्रसाद में विश्वास होना चाहिए। बोलो स्वामी जो।